नमस्कार, डायबिटिक पेशन्ट को हमेशा अपने डायट पर और अपनी लाइफस्टाइल पर ध्यान देखने की सला दी जाते हैं, इसलिए आज मैं आपको एक अद्भुत और प्रभावी रेसिपी बताऊंगी, जो सभी डायबिटिक पेशन्स के लिए काफी लाबदायक स काफी नियंत्रित होने लगेगा, इस चाय को बनाने के लिए आपको एक ग्रीन टी बैग, आधा चम्मच पीसी हुई डाल चीनी, आधा चम्मच ताजा कद्दुकस किया हुआ अद्रक और एक छोटा चम्मच निबू का राश जो ऑप्शनल है, अब देखते हैं इस चाय को दाल चीनी डालें, अद्रक डालें और अच्छे से घुमाएं, तीन मिनिट के लिए छोड़ दें, ताकि सारे फ्लेवर एक साथ घुल जाएं, आप चाहे तो निबू का रस भी डाल सकते हैं, और अपने स्वादान उसार इसमें मीठास भी डाल सकते हैं, जैसे ही आप चाय पीने के लिए बैठते हैं, तो इस बात का ध्यान दें, कि ये चाय कैसे आपके स्वास्त्य को सुधारेगी, खास कर डायबेटीज, इस रेसेपी में ग्रीन टी इसलिए शामिल किया गया है, क्योंकि इसमें काफी सारे एंटियॉक्सिदेंस होते हैं, और डायबेटीज को नियंट्रित करने के लिए बहुत ही फायदेमन होते हैं, दालचीनी से आप ताजगी महसूच करने के साथ साथ, आपकी इंसूलिन सेंसितिविटी में सुधार होता है, अधरक में एंटी इंफ्लेमेटरी प्रापर्टीज होते हैं, आपके संपूर्ण स्वास्त्य को सुध सकते हैं, निमू के रस से आपको विटमिन C मिलता है और एक अच्छा स्वाद मिलता है, तो जब भी आप यह ड्रीक पीएं, तो इन सभी बातों का ध्यान रखें और आनन्द से चाय पीएं, इस चाय की हर एक चुस्की के साथ आप वर्तमान पल का आनन्द लें, सभी प्रक अच्छी नीन लें, स्ट्रेस कम करें, जब आप इन सभी चीजों का पालन करेंगे और साथ ही इस चाय को भी पीएंगे, तो वास्तव में आपका ब्लड शुगर लेवल नियन त्रण में आ जाएगा, शुभा मस्तू, नमस्कार